So hello all depot users, on the behalf of FCI-WINGS team I welcome you all in the short video. इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे राइस मिलर के स्टैक booking के लिए आप Vacant Space क्रिएट कर सकते हैं अपने गोडाउन में। तो सबसे पहले आप FCI-WINGS ऐप को ओपन करेंगे जो आपने डाउनलोड कर रखा है अपने मोबाइल फ़ोन में। उसमें अपने क्रेडेंशियल्स डालने के बाद एक एम पिन डालने का ऑप्शन आएगा। This is my login, I am Ankur Sharma, manager depot, divisional office Bareilly. तो यहाँ आप सबसे पहले लॉगिन अपना एम पिन डालेंगे। एम पिन डालने के बाद कुछ इस तरीके से लॉगिन होने के बाद डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। उसके बाद थ्री लाइंस पे आपको यहाँ क्लिक करना है। उसमें डिपो प्रोफाइल के अंदर जाएँगे और एक अपडेट का ऑप्शन है और दूसरा व्यू का। आप व्यू पे क्लिक करेंगे। व्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके डिपोज की लिस्ट आएगी। सपोज यहाँ पे जो आपके डिपोज हैं, सपोज मैं सिकरापुर पीईजी सिकरापुर यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। पीईजी सिकरापुर सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से सारे स्टैक्स की आपके सामने एक लिस्ट आ रही है। उसमें सपोज आपके सामने आज चार Vacant Space क्रिएट हुए हैं। आ, हो सकता है वैगन आउटवर्ड मूवमेंट हुआ हो या पीडीएस के कारण यहाँ पे Vacant Space आपका क्रिएट हुआ हो। तो सपोज आपको मैं Vacant Space कैसे करना है क्रिएट वो बताता हूँ। आपके सामने चार स्पेसेस आए। Suppose this this is first A one, one A one, one A two, one A three and one A four. Suppose आपके सामने चार स्पेसेस आए तो उसके लिए आ, कुछ इस तरीके से R P, this is receipt part and this is F L, that means full full. आपको सपोज यहाँ पे कोई भी, सपोज मैं वन ए का फोर यहाँ पे वैकेंट क्रिएट करता हूँ, तो यहाँ क्लिक करने के बाद वैकेंट पे आप क्रिएट करेंगे और सेव पे क्लिक करेंगे। आपने देखा वन ए का जो फोर है वो वैकेंट क्रिएट नहीं हुआ, अभी एम वी सी क्रिएट हुआ है। That means अभी आपको यहाँ पे मैनेज, मैनेज Vacant Space करना है। एक और स्पेस जनरेट करते हैं पहले वन ए का फाइव, वन ए फाइव पे क्लिक करने पे आपने एक और Vacant Space क्रिएट किया और फिर और देखते हैं वन ए सिक्स यहाँ पे क्रिएट करते हैं, वन ए सिक्स किया, राइट। तो ये सारे सपोज हमने तीन Vacant Space क्रिएट किए, बट अभी तक ये Vacant Space क्रिएट नहीं हुए हैं, ये मिलर को शो नहीं होंगे booking के लिए। सपोज यहाँ पे तीन एमवीसी क्रिएट हो गए हैं। सबसे ऊपर आप जाएँगे, सबसे ऊपर जा, जाने के बाद एक रिव्यू मार्क्ड Vacant Space यहाँ पे ऑप्शन आएगा, यहाँ आपको क्लिक करना है। तीन आपने एमवीसी क्रिएट किए हुए हैं। आपको booking ऑर्डर यहाँ पे सबसे पहले मेंशन करना होगा कि जो भी आपके Vacant Spaces हैं उसको किस ऑर्डर में आप booking के लिए अलाउ करना चाह रहे हैं मिलर्स के लिए। तो सबसे पहले मैं चाहता हूँ मेरा फर्स्ट ए का सिक्स, जो कि फर्स्ट ए सिक्स मेरा स्टैक है, वो सबसे पहले बुक हो। After that first A four, after that first A five. तो यहाँ पे सबसे पहले आ, मैं फर्स्ट ए सिक्स पे क्लिक करूंगा। उसका ऑर्डर आप देखेंगे booking ऑर्डर यहाँ पे वन आ गया है। उसके बाद मैं चाहता हूँ यहाँ पे सपोज वन ए के फाइव को, वन ए फाइव को मैं सेकंड नंबर पे booking चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे सॉरी यहाँ क्लिक करेंगे सेकंड तो वन ए फाइव का जो ऑर्डर है वो यहाँ पे booking order to हो जाएगा एंड आफ्टर that three हो जाएगा। इसी प्रकार से सपोज आपके सामने दस वीसी क्रिएट करने हैं, कितने भी वीसी क्रिएट करने हैं आपको booking ऑर्डर इस तरीके से आपके ऑर्डर्स यहाँ पे सेट हो जाएंगे। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है, सेव पे क्लिक कर देना। सेव पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे जो वीसी क्रिएट नहीं हुए थे वो यहाँ पे वीसी क्रिएट आपके सामने हो चुके हैं। That means और इनका जो ऑर्डर ऑफ booking है वो भी आप ही ने डिसाइड किया है, राइट। तो इस तरीके से जो स्टैक आपको बुक करवाना है मिलर से फर्स्ट प्रायोरिटी पे, वो उसका ऑर्डर आप सेट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो में नॉलेजेबल लगी होगी और वीडियो के कमेंट में आप बताइए कि आप किस डिपो से ये वीडियो को देख रहे हैं। So thanks, thanks for watching.